नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। दोस्तों, आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स, मैसेज मेरे पास आते हैं। आप पूछते हो कि सर बाज़ार जो इस समय सत्रह हज़ार के आसपास है, सत्रह हज़ार चार सौ या पाँच सौ या तीन सौ जो भी है, सत्रह हज़ार से ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, ये बाज़ार अभी और कितना ऊपर जाएगा? बहुत सारे लोगों के मन में ये दोस्तों सवाल उठता ही होगा। डेफिनेटली मेरे मन में भी है कि बाज़ार कंटिन्यूसली जब रैली दिखा रहा है तो कितना ऊपर जा सकता है बाजार। इसी विषय में दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के साथ करूंगा चर्चा। शुरुआत करते हैं अपने आज के इस वीडियो की, बने रहिए शुरू से लेकर आखिरी तक। देखो दोस्तों, ये जो हमारा मार्केट है ना, ये जो आपने रैली देखी है कोरोना काल से पिछहत्तर सौ पचास से और साफ साढ़े सत्रह हज़ार तक की रैली देखी है, यानी कि कोरोना काल में जो इंडेक्स हमारा पिछहत्तर सौ पचास पे आ गया था, NIFTY की स्पेशली मैं बात कर रहा हूँ, वो साहब अब साढ़े सात हज़ार के आसपास है, साढ़े सत्रह हज़ार के आसपास है। क्यों ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ मेरे भाई कि लोग जब बाजार गिरा था ना कोरोना काल में, वो हद से ज़्यादा साहब ओवर ओवर सोल्ड हो चुका था, ओवर सोल्ड। लोगों ने हद से ज़्यादा साहब डर गए थे लोग बाग, हद से ज़्यादा। ये क्या हो गया? वाकई डरने वाली बात थी। कोरोना काल में लॉकडाउन, ऐसी चीज सिचुएशन कभी आई नहीं थी, डरना स्वाभाविक था, इसीलिए दबा के बिकवाली हुई दोस्तों। और साहब देखिए बाजार के क्या हालत हो गई, बाजार साहब पिछहत्तर सौ पचास पे आ गया, जीडीपी क्रैक्ट हो गई साहब तेईस परसेंट, जीडीपी तेईस परसेंट गिर गई। सब कुछ बंद है तो होना ही था ये, सब कुछ सब कुछ बंद था भाई। मेडिकल क्राइसिस था ये कोरोना। मेडिकल क्राइसिस ने साहब फाइनेंसिंग को अपने साथ लेके फाइनेंसिंग क्राइसिस बना लिया। यानी कि पहले जो कोरोना आया वो एक मेडिकल क्राइसिस था और सब कुछ बंद होना वो फाइनेंसिंग क्राइसिस दोस्तों इसमें ऐड हो गया, मुसीबत। लोगों का डरना स्वाभाविक था और इसीलिए साहब ताबड़तोड़ बिकवाली हुई और साहब बाजार धड़ाम हो गया मार्च में। 20 मार्च की मैं बात कर रहा हूं, 20 से मेरे ख्याल से 24 मार्च के आसपास, जब प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी ने लॉकडाउन की घोषणा करी थी, ये मार्च 2020 के आसपास की बात है। लोगों ने सोचा नहीं था कि ऐसा भी होगा, लॉकडाउन लगेगा, सब कुछ बंद होगा। सो भाई एक बात बताइए, जब फैक्ट्रियां बंद होंगी, ऑफिस बंद हो गए, कारखाने बंद हो गए, तो सब कुछ साहब नीचे आना ही था और साहब बिकवाली होनी थी, बाजार गिरना था। लेकिन दोस्तों ये कोरोना काल में भी ना बहुत सारी चीजें सुधरी हुई हैं, बहुत सारी चीजें सुधरी हैं, बहुत कुछ साफ सुधरा भी है। इसमें इतनी डिमांड उत्पन्न हो गई ना कि आप पूरी भी नहीं कर पाए उसे। मैं सही कह रहा हूं, ये डिमांड इतनी पूरी हो गई कि सही आप ये जो कंपनियां थी ये पूरी कर भी नहीं पाई। जैसे फार्मा, फार्मा का देखिए दवाइयां साहब, एफएमसीजी, लोगों ने घर में इकट्ठा सामान अपने इकट्ठा शुरू कर दिया करना दबा के दबा के साहब। और साहब फिर देखिए जब डिमांड उत्पन्न हुई, इधर साहब आरबीआई ने भी खूब दबा के पैसा बाजार में डाल दिया। सरकार ने भी राहत पैकेज के नाम पर 20 लाख करोड़ रुपए साहब मोदी जी ने घोषणा कर दी, बहुत सारे अनाउंसमेंट हुए। इधर आरबीआई ने भी साहब रेट कट साहब सीमित रखे, बिल्कुल करे ही नहीं, रेट कट पे कट, कट पे कट, मेरे ख्याल से 12-13 बार रेट कट दे दी उसने। रिवर्स रेपो और रेपो रेट की मैं पॉलिसी जो आरबीआई मौद्रिक समीक्षा करता है ना, आरबीआई पॉलिसी जो आती है उसकी मैं बात कर रहा हूं। सब दबा के लिक्विडिटी आई बाजार में, दबा के डिमांड आई फार्मा, एफएमसीजी, और इस लिक्विडिटी और डिमांड ने जो बाजार को यहां से जूम करा ना, उसका नतीजा आप देख ही रहे हो कि बाजार आज 17,000 रुपए। कारण बहुत सारे थे, बहुत सारे थे दोस्तों कारण कि एक तो जो गिरावट का मैं कारण आपको बता रहा हूं कि लोग बाग अनएक्सपेक्टेड थे कि ऐसा भी हो जाएगा। वो तो यही सोच रहे थे कि सब कुछ बंद हो गया है साहब, खत्म हो गया, 3 महीने तो हालत खराब हो जाएंगी, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। निगेटिविटी इतनी ज़्यादा हो गई थी, बाजार 7,500 पे आ गया 12,000 से। और उसके बाद लोगों ने देखा नहीं भाई, जैसे जैसे डिमांड उत्पन्न हुई ना एफएमसीजी की, फार्मा की, हॉस्पिटल नए नए बनने लगे, लोग बाग सामान इकट्ठा करने लगे, स्टोर के स्टोर खाली हो गए आईटीसी, एचयूएल वगैरह के, जब भरमार हो गई। और उस डिमांड के कारण साहब इन कंपनियों ने, फार्मा ने, एफएमसीजी में आईटी, भाई काम होना था वर्क एट होम, उसमें आईटी की इंपॉर्टेंस, पूरा काम नेट पे आ गया, इसलिए नेट प्रोवाइडिंग कंपनी रिलायंस। तो ये 4-5 सेक्टर ने दोस्तों अपने बाजार को बचा लिया। अब जैसे जैसे धीरे धीरे इकोनॉमी खुलनी शुरू हुई, कोरोना का असर कम हुआ, ये साहब और बहुत तेजी से भागा बाजार। क्यों? अब बाजार जब 7550 पे दोस्तों आ गया था तो 8000 हुआ, 9000 हुआ, जिस लेवल पे बाजार आया उस लेवल पे शॉर्ट हुआ, जिस लेवल पे बाजार आया उस लेवल पे शॉर्ट हुआ, और वो शॉर्ट कवरिंग ना बाजार को 7.5 से 8.5, 9.5, 10.5, हर लेवल पे शॉर्ट, और फिर बाजार शॉर्ट कवरिंग के कारण उससे और ऊपर। लिक्विडिटी की कोई कमी थी नहीं बाजार में, लिक्विडिटी कोई कमी नहीं थी, डिमांड कंटिन्यूटी में बनी हुई थी सब लोगों पे पैसा था। लोगों पे पैसा कहां से था? जो सरकारें राहत पैकेज घोषणा कर रही थी ना मेरे भाई, वो राहत पैकेज का पैसा था लोगों के पास।
ये यहां नहीं, अमेरिका में भी यही हाल था। डाउ इसीलिए ऊपर, विश्व के जितने भी बाजार थे लिक्विडिटी के कारण ऊपर भाग गए, दबा के ऊपर भागे साहब, और हर लेवल पे शॉर्ट हुआ और फिर वो शॉर्ट कवरिंग बाजार को उससे और ऊपर ले गई। हम भी इसी झांसे में रहे, हमें भी धोखा दे दिया बाजार ने। हम सोचते रहे यार जीडीपी क्या कह रही है, मार्केट कहाँ चल रहा है, लगाओ शॉर्ट करो। मैं शॉर्ट कॉल देता था और वो साहब देखिए क्या हालत हुई हम लोगों की पुट्स की। वो तो भाई शुक्र मनाओ कि अच्छे लेवल पे अच्छे स्टॉक हमने ज़्यादातर पैसा हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं और फिर हालात हम लोगों के इस इन्वेस्टमेंट में कितना अच्छा पैसा हम लोगों ने कमाया। हमने इन्वेस्टमेंट में दोस्तों कितना अच्छा पैसा कमाया, कहाँ क्या स्टॉक हमने पकड़े थे। और आज भी मेरे ख्याल से हमने भाटिया को बेचा है, आज भी मेरे ख्याल से 140 के आसपास भाटिया को बेचा है। ट्रेडिंग बिल्कुल बंद ही कर दी, इन्वेस्टमेंट में फोकस करा और अच्छा खासा पैसा कमाया। तो दोस्तों मैं बता रहा था कि बहुत सारे कारण थे बाजार के ऊपर जाने के, बहुत सारे कारण। लिक्विडिटी, आरबीआई की तरफ से साहब जो रेट कट्स थे वो, डिमांड, सरकार के राहत पैकेज, बहुत सारे कारण थे, ऐसा नहीं। और विश्व के अंतर्राष्ट्रीय जो मेरे ख्याल से संकेत थे वो पॉजिटिव थे, क्योंकि जब तक कोरोना का डर है ना, जब तक दोस्तों कोरोना का डर है ये बाजार गिरेगा नहीं। जब लोगों के अंदर से कोरोना का डर निकल जाएगा तब साहब लोग बाग मेरे ख्याल से बाजार को थोड़ा बहुत नीचे आ जाए, और जो नीचे आएगा ना हजार, मेरे ख्याल से हजार पंद्रह सौ पॉइंट की गिरावट अगर होती भी है, पाँच दस परसेंट अगर बाजार गिरता भी है तो घबराने वाली कोई बात नहीं, वो एक अच्छा लेवल होगा बाजार में इन्वेस्टमेंट के लिए, क्योंकि पिक्चर और रियल गेम अभी बाकी है। क्यों बाकी है मैं आगे बताऊंगा। तो मैंने आपको बता दिया कारण कि बाजार दोस्तों कहाँ गिरा था और साहब गिरावट क्यों हुई थी। एक डर था, एक भय था लोगों के अंदर, और वो गिरावट बाजार को 7550 तक ले गई। लेकिन जैसे जैसे लोगों को पता चला, जैसे जैसे लोगों को समझ में आया, अरे नहीं यार ये मेडिकल क्राइसिस है, थोड़े दिनों में कोरोना दूर हो जाएगा, इकोनॉमिक फिर से रफ्तार पकड़ेगी, और वही हुआ। धीरे धीरे जैसे इकोनॉमिक खुली, कोरोना का डर कम हुआ, वैक्सीन आई और साहब फिर हमारी इकोनॉमिक ने रफ्तार पकड़नी शुरू करी। साहब रेटिंग एजेंसियों ने जीडीपी को साहब तरह तरह के आंकड़े दिए, कोई कह रहा है दस प्रतिशत के रूप से भागेगी, कोई बीस पे रहा है, आरबीआई साढ़े नौ कह रहा है। तो साहब उत्साह आ गया लोगों के अंदर, उत्साह आ गया और लगे लोग साहब जो शॉर्ट कर रहे थे फिर वो शॉर्ट कवरिंग के कारण बाजार साहब ऊपर आ गया। ये कारण था दोस्तों बाजार का नीचे से ऊपर आने का। लेकिन इसमें एक कारण तो आप भूल ही गए, इसमें दोस्तों एक कारण इतना जबरदस्त था ना बाजार को ऊपर लाने में, मैं आपको क्या बताऊं। ये सारी चीजें तो थी थी भाई, डिमांड, लिक्विडिटी, सारी गवर्नमेंट, जो भी गवर्नमेंट ने कार्य करे, जो भी राहत पैकेज आए, वो सब तो एक कारण, एक फैक्टर था बाजार को ऊपर आने का। लेकिन उसका बड़ा फैक्टर, सबसे बड़ा फैक्टर ना दोस्तों, रिटेल का पार्टिसिपेट। क्या कहने साहब, रिटेल कौन? आम जनता, मैं और आप। देखिए दोस्तों, कोरोना काल से पहले मैं आपको एक बात बताऊं, हमारे, मैं अपने देश की बात बता रहा हूं। अमूमन क्या होता था कि हमारे देश में एक डेढ़ प्रतिशत ही लोग बाग शेयर मार्केट को अच्छा मानते हैं और उसी में साहब निवेश करते हैं। एक डेढ़ प्रतिशत जितनी भी जनसंख्या है जो इन्वेस्टमेंट को समझती है, उसका साहब मात्र एक या डेढ़ परसेंट ही लोग बाग शेयर मार्केट में निवेश करते हैं। लेकिन कोरोना काल में दोस्तों जो बाजार हमारा गिर गया था ना, इसलिए मैंने शुरू में आपको एक गिरावट के बारे में थोड़ा बताया। उस समय ये रेट इतने बहुत चीपेबल हो गए थे, बहुत सस्ते हो गए थे, लोगों का अट्रैक्शन ध्यान का केंद्र बन गए। जो जानते थे बाजार को, मैं और आप, तो हमें तो लगा कि अरे बहुत सस्ता हो गया, रिलायंस कहाँ मिल रहा है, आरबीआई का वो एसबीआई कहाँ मिल रहा है, ले लो। तो हमने दस को बताया, दस लोगों ने, दो लोगों ने विश्वास करके उसमें से आप पैसे लगा दिए, उन्हें अच्छा मुनाफा हो गया। रिटेल की मैं बात कर रहा हूँ भाई। देखो, हमने किसी को अगर बताया है कि एसबीआई ले लो एक सौ पैंसठ में, उसने ले लिया और उसमें साहब उसे अच्छा मुनाफा हो गया, तो डेफिनेटली उसने दस को बताया। तो पब्लिक का रुझान STOCK MARKET में बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया। ये संख्या जो एक डेढ़ प्रतिशत थी STOCK MARKET में निवेशकों की, रिटेलरों की, वो साहब बढ़ के दो हो गई, दो से तीन हो गई और तीन से तीन दशमलव सात हो गई। बगल में जो ये ग्राफ लगा हुआ है ना, ये आपको पूरी पिक्चर बता रहा है। रिटेलर का इतना जबरदस्त पार्टिसिपेशन पार्टिसिपेशन हो गया साहब इस बाजार में कि क्या कहने साहब। बाजार को नीचे से ऊपर लाने के कारण मैंने आपको बता दिए, डिमांड, लिक्विडिटी, सप्लाई और साहब आपका आरबीआई के जो कदम उठाए, आरबीआई ने रेट कट्स वगैरह ज्यादा दिए और साहब गवर्नमेंट की पॉलिसी, ये तो थे ही। रिटेलरों का पार्टिसिपेट साहब जबरदस्त था, लोगों में पैसा था भाई, सब कुछ बंद था, पैसा कहां लगाएं, पैसा उन्होंने बाजार में लगाया और बाजार से अच्छा खासा पैसा कमाया। फिर दस लोगों को और बताया कि भाई मैंने एक लाख रुपए लगाए थे और मुझे इतना प्रॉफिट हुआ, तू भी बाजार में पैसा लगा। लोग बाग ने सोचा यार विश्वास हो ही जाता है, जब मैं आपको एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार कहूंगा तो एक बार तो आप डेफिनेटली कुछ शेयर तो लोगे ही। और जब आपको प्रॉफिट हो गया ना डेफिनेटली STOCK MARKET में, दोबारा आप दस लोगों को बता के और पैसे लाओगे। यही कहानी होती है। तो साहब लोगों का रुझान इतना बढ़ गया साहब, जो संख्या डेढ़ प्रतिशत थी रिटेलर की, वो साहब बढ़ के साढ़े तीन प्रतिशत हो गई, तीन दशमलव सात प्रतिशत हो गई।
यूएसए में 55 है, चाइना में 12 है, हमारे देश में मात्र अभी भी 3.7 है। और अगर ये सोचो दोस्तों, अगर ये 10% हो गई, और होगी, डेफिनेटली होगी, डेफिनेटली होगी ये 10%, क्योंकि शेयर बाजार का जो खेल है ना, वो गवर्नमेंट ने इतना सर चढ़ा के बुलवा दिया है लोगों के सिर पे कि क्या कहना है। मैंने आपको शुरू में बताया ना कि जो भी कार्य हो रहा है, शुरू में नहीं कई वीडियो में बताया कि जो भी कार्य हो रहा है वो शेयर मार्केट के थ्रू हो रहा है। गवर्नमेंट अच्छी तरह जानती है कि जो पैसा आएगा जनता का वो बाजार के थ्रू ही आएगा। कंपनियों की दशा दिशा सुधरेगी बाजार के थ्रू सुधरेगी, बैंकों की दशा दिशा सुधरेगी बाजार के थ्रू सुधरेगी। पैसा जनता का बाजार के थ्रू आएगा। बाजार को ऊपर ही रखो, ऊपर ही है, ऊपर ही गिर ही नहीं रहा, गिर रहा है सिर्फ पुट कॉल एडजस्टमेंट है, वो मैंने आपको बता रखा है कि ऑपरेटर पुट कॉल एडजस्टमेंट करेगा ही। तो जो गिरावट हो रही है ना, जैसे कल हुई थी 100-150 पॉइंट, उसमें उसने पुट कॉल एडजस्टमेंट सारा कर दिया, यानी उसे तो अपनी झोली भरनी है, उसे तो अपनी भैया झोली भरनी है। और ऑपरेटर कभी भी खाली नहीं उठता, वो तो एक बिजनेसमैन है, बहुत तगड़ा बिजनेसमैन है, उससे नहीं जीत सकते कुछ भी भाई। तिगड़म अपना लेना, कॉल बेच देना, पुट बेच देना, कुछ भी कर लेना साहब, लेकिन उससे जीतना नामुमकिन है। वो अलग बात है कि टाइम टू टाइम ऐसा सौदा आपका अगर पड़ गया जो साहब ऑपरेटर के साथ मेल खा गया तो उसमें प्रॉफिट बना जाओगे। जैसे हर बार हम कभी कभी ट्रेडिंग में अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लेते हैं, वो ऑपरेटर के साथ ट्रेड फंस जाता है, ऑपरेटर के माइंड को सेट पकड़ने की कोशिश करते हैं, फंस जाता है कभी कभी। नहीं तो अमूमन वो क्या करेगा, फ्रैक्टेड, मैंने एक वीडियो बना रखा है फ्रैक्टेड के बारे में, एक ऐसा जंप ला देता है साहब कि सब स्टॉप लॉस धरे के धरे, कहां तक जीतोगे उससे। फ्रैक्टेड के बारे में दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई है, आप उसे देख लीजिएगा, बहुत कुछ समझ जाएंगे। ऑपरेटर से जीतना नामुमकिन है, ये सिर्फ जीत सकते हो तो इन्वेस्टमेंट के द्वारा। इन्वेस्टमेंट में रोज पैसे कमाओ, कभी ना कभी कोई ना कोई स्टॉक अपना टारगेट हिट दे देता, हिट हो ही जाता है। जैसे आज भाटिया, ट्रेडिंग क्यों कर रहे हो? माना कि ट्रेडिंग में दोस्तों हम लोग बहुत थोड़ा पैसा लगाते हैं, जो कमाया उसका 25% ही लगाते हैं और पच्चीस पिछहत्तर परसेंट फिर इन्वेस्टमेंट में करते हैं। लेकिन उसको भी मैंने त्याग दिया, मैंने कहा भैया इसे छोड़ो, अपना इन्वेस्टमेंट करो, क्वांटिटी बढ़ा दो। बीसीजी की क्या जबरदस्त क्वांटिटी ली साहब, अब साहब भाटिया की कितनी जबरदस्त क्वांटिटी ली, इसी तरह सुराना की इतनी जबरदस्त क्वांटिटी ली, एलएमबी देखिए अभी भी रखा है, केसर अभी भी रखा है, एवरेज करने का मौका ही नहीं है, नीचे ही नहीं आया। अगर नीचे आएगा फिर एवरेज करेंगे, डरना नहीं है, बाजार में घबराना नहीं है। जो मैंने आपको स्टॉक दिए हैं भाटिया की तरह, ईसीजी की तरह और स्टॉकों की तरह, वो अपने टारगेट को हिट डेफिनेटली करेंगे।
मैं आपको बता रहा था कि जो बाजार नीचे से कोरोना काल के 7550 के लेवल से 17,000 आ गया है, इसमें बहुत योगदान बहुत सारी चीज़ों का था। उसके अलावा एक जो कारण मैंने आपको बताया, एक फैक्टर बताया, वो रिटेलर का था। अगर यूएसए में 55 है, चाइना में 12 है और यहाँ मात्र 3.7 पार्टिसिपेशन है, यानी कि भागीदारी है रिटेलरों की, तो सोचिए अगर ये 10% होगी तो बाजार हमारा कहाँ जाएगा। ये सोचने वाला बिंदु है। और आप ये चीज सोच के कि आज ये 3.7 रिटेलर है, कल को ये 10% होंगे, तो ये समय है बाजार में निवेश करने का। लेकिन ओवरबॉट कैटेगरी के स्टॉक में ना जाके, जिनकी ग्रोथ स्टोरी नहीं है, वो ऐसी ही भाग रहे हैं बाजार के सेंटीमेंट को देखते हुए, तो उसमें थोड़ा सा दूरी बना के रखिए। लेकिन कुछ स्टॉक ऐसे हैं दोस्तों जिसमें आप फोकस कर सकते हैं, जिनके पीछे ग्रोथ स्टोरी है। बहुत सारे स्टॉक मैंने बताए हैं, गेल, एक्साइड, बीएचईएल, रिसेंटली अभी बताया है मैंने, वीडियो भी बनाई है उसकी। बहुत से स्टॉक स्टॉक्स में हम लोग निकल गए हैं, रिसेंटली मैंने तीन चार स्टॉक बताए हैं। तो जब सोचिए कि अगर रिटेल 3.7 से 10 हो गए तो ये बाजार साहब 17 नहीं, ये 30 भी नहीं मेरे भाई, ये सीधा 50,000 दिखेगा। सबसे मेन कारण मान लीजिए आप कि रिटेलर का पार्टिसिपेंट अगर इसमें मान लिया 3.7 पे हमारा इंडेक्स 7.5 से 17,000 आ गया, यानी कि अभी पहले 1.5% लोग बाग इसमें पार्टिसिपेट थे, कितने प्रतिशत बढ़े, मान लिया 1.5 और साथ 3.7, यानी कि आप ये मान लो 2% लोग कूदे, 2% में NIFTY 10,000 आ गया, 2% मात्र। और ये सोचिए अगर 2% संख्या में NIFTY अगर 10,000 चलता है, यार 5,000 मान लो, तो 50,000 दोस्तों ज़्यादा दूर नहीं है NIFTY का टारगेट। सरकार पूरा ध्यान दे रही है कि जो भी कुछ होगा ना भैया, आपका STOCK MARKET से होगा। जो गिरावट भी अगर हुई ना बाजार में तो ज़्यादा नहीं होगी, मात्र मेरे ख्याल से दस पंद्रह सौ, एक हज़ार या पंद्रह सौ पॉइंट की, या मेरे ख्याल से आप प्रतिशत में अगर बोलें तो 10% के आसपास की गिरावट हो सकती है। रिटेल पार्टिसिपेट को देखिए, सीडीएसएल का स्टॉक देखिए, बीएससी बीएससी का एक स्टॉक है उसको जाके देखिए। सीडीएसएल का स्टॉक ऐसे 1100 1200 नहीं हो गया, उसके fundamental देखिए। हम और आप जो काम कर रहे हैं सारा कुछ सब आमदनी सीडीएसएल की ही बढ़ रही है, बीएससी एक स्टॉक है उसकी बढ़ रही है। तो इन चीजों को समझने की कोशिश करिए। सीडीएसएल का स्टॉक मैंने बता रखा है, फाइनेंशियल अगर आपको देखना है सीडीएसएल का तो इस स्टॉक, उस स्टॉक बना रखा, कह रहा हूं, कह रहा हूं मैं, एक वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को जाके देखिए और उस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करिए कि क्यों सीडीएसएल का स्टॉक भागा जा रहा है। भाई आमदनी बढ़ रही है, रिटेल का पार्टिसिपेट बढ़ रहा है, उसकी तो आमदनी बढ़नी बढ़नी है। कहाँ साहब 300 पे लिया था हम लोगों ने मेरे ख्याल से सीडीएसएल, सीडीएसएल उससे भी नीचे लिया था।
मेरे ख्याल से दोस्तों वीडियो समाप्त करने का मेरे ख्याल से समय आ रहा है, अट्ठारह बीस मिनट के आसपास की ये वीडियो हो गई है, लेकिन फिर भी जो वर्ड्स रह गए वो तो बताने ज़रूरी है। तो कुल मिला के दोस्तों आप ये एक बात ध्यान रखिए कि शॉर्ट की तो मेरे ख्याल से सोचिए मत, ट्रेडिंग से थोड़ा सा दूर रहिए। ये मत सोचिए कि बाज़ार यहाँ सत्रह हज़ार आ गया तो गिरावट होगी। अगर गिरावट हो भी गई तो कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। अमूमन ये मान के चलिए कि बाज़ार यहाँ से और ऊपर जाने का दम रख दम रखता है, और वो कितना ऊपर चला जाए ये कहना अभी थोड़ा सा जल्दबाजी होगी, क्योंकि गिरावट भी देखनी है अभी। पार्टिसिपेशन देखिए कि अगर तीन दशमलव सात पार्टिसिपेट अगर रिटेल पार्टिसिपेट करता है, NIFTY दस हज़ार ऊपर जाता है, और यही संख्या अगर दस प्रतिशत होगी तो हम लोग बहुत जल्दी एंट्री ले चुके हैं बाजार में। कहने का मतलब लास्ट लाइन जो इस स्लोगन में लिखी है, इस फोटो में लिखी है, वो क्या कहती है कि देखिए कि then we are still early to the game, game में हम लोग बहुत जल्दी एंटर हो जाएंगे। ये लास्ट लाइन है ना जो इस फोटो की, वो बहुत काम की है। तो आज का वीडियो दोस्तों मैंने आपको बताया है कि बाजार क्यों गिरा, क्यों बढ़ा और साहब आगे ये बाजार कहां तक जा सकता है। कारण भी मैंने बताए, गिरने के भी बताए। गिरने के कारण को मैं ज़्यादा डीपली तो नहीं बता पाया आपको, सिर्फ जल्दीबाजी में थोड़े से कारण मैंने आपको बता दिया कि बाज़ार क्यों गिरा, मेडिकल क्राइसिस वगैरह कोरोना के कारण बाज़ार गिर गया, फिर वो बढ़ गया, लोगों का विश्वास बढ़ा, डिमांड आई और साहब लिक्विडिटी पर्याप्त मात्रा में थी, आरबीआई का गवर्नमेंट का पूरा सहयोग था, रिटेल का पार्टिसिपेट जो इम्पोर्टेंट रोल अदा करके गया बाज़ार को बढ़ने पे। तो इन चीज़ों को थोड़ा ध्यान में रखा करिए, इन चीज़ों को समझने की कोशिश करिए, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट बाज़ार में ज़रूर करिए, डेफिनेटली आपको मुनाफा होगा, अच्छा होगा अगर आपने स्टॉक अच्छा चुना है। आज्ञा दीजिए मुझे आज का वीडियो समाप्त करने की। मुलाकात होगी कल फिर किसी नए वीडियो पे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक कीजिए इंतज़ार। फाइनली आपसे नमस्कार।